प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट लोगों के बैंक एकाउंट में पैसे आने शुरू हो गए हैं HDFC बैंक के एक अधिकारी के अनुसार अब तक लगबग 2300 करोल रुपीय लोगों को दिये जा चुके हैं HDFC लिम्टेड ने 29 मही को कहा के उसने सरकार की फिलेगसिम हाॉसिंग स्कीम प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट 300 करोल रुपीय से अधिक सबसिडी का बितरल किया है जिससे पहली बार घर खरीदने वालों को एक लाग से अधिक का लाब हुआ है HDFC ने अपने एक बयान में कहा है कि प्रदान मंत्री आवास योजना क्रेड़ लिंक्ट सबसिडी के तहट दसलाग चार हजार से अधिक परिवारों को 300 करोल रुपीय के सबसिडी राशी का भुकतान किया गया है कमपनी ने CLSS के तहट आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, निम्न आयवर्ग और मद्ध वर्ग से सम्मंदित होम बायर्स को 22,136 करोल रुपीय के होम लोन की मंजूरी दी है MIG के ये उजना कब तक मान है और किस उमर तक के बेक्ती इसका लाब ले सकते है इस सम्मंद में पूरी जानकारी देंगे आपको जानने के लिए वीडियो पूरा देखे एंड तक वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेर करें हमारी और खबरे देखने के लिए हमारे चैनल फुल लोप अपडेट को सब्सक्राइब करें तो चलिए आपको आगे की जानकारी बताते हैं, MIG की ये उजना 31 मार्च 2020 तक मानने है, जबके LIG की ये उजना 31 मार्च 2022 तक मानने है, लेकिन जोस्तों यदि आप भी 15 बर्स से अधिक आयू के हैं, और आपको भी प्रधान मंतरी आबास ये उजना के तहट घर लेना है, त तो आपके पास अपना आधार काट और बैंक एकाउंट होना जरूरी है, यदि आपके पास दोनों है तो नीचे कमेंट में अपना नाम और अपने शहर का नाम लखें, हम आपको अगली वीडियो में इस पर उसे इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, तो दोस्तों ये खबर बस यहीं तक खबर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, हमारी और खबरे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राब कर लें, बराबर में जो बैल का आइकन देख रहे हैं, इसे भी टच कर दें टाके आप देख सके हमारा वीडियो सबसे पहले, ख्याल लखें अपना ध में जह कर दो है झाल में जह कर दो है